नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारे YouTube channel Sastra Sanatan Gyan को, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। Janmashtami Kab Hai 2023, 6-7 सितंबर सहित तिथि जाने, शुभ मुहूर्त। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल 2023 में कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाएगी, पूजा का शुभ मुहूर्त, रोहिणी नक्षत्र, व्रत के पारण का समय, अष्टमी तिथि कब से कब तक, पूजा विधि और इसके महत्व के बारे में। भाद्रपद का महीना भगवान श्री कृष्ण की उपासना के लिए श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि पंचांग के अनुसार भाद्रपद कृष्ण अष्टमी के दिन भगवान विष्णु के आठवें अवतार श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र हसन यूरोप और वृषभ राशि के चंद्रमा में हुआ था। इस दिन भगवान श्री मैं के बाल स्वरूप का पूजन किया जाता है। हर साल जन्माष्टमी की तिथि को लेकर कंफ्यूजन की स्थिति बनी रहती है। आइए जानते हैं साल 2023 में जन्माष्टमी कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि महत्व और दिन अष्टमी तिथि कब से कब तक रहेगी। जन्माष्टमी तिथि शुभ 2023 साल 223 नए कृष्ण जन्म में 6 और 7 सितंबर दो दिन मनाई जाएगी। अष्टमी तिथि आरंभ होगी 6 सितंबर दोपहर तीन बजकर सैंतीस मिनट पर। अष्टमी तिथि समाप्त होगी 7 सितंबर शाम चार बजकर चौदह मिनट पर। निश्चितता पूजा का समय होगा रात्रि ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर बारह बजकर बयालीस मिनट तक। रोहिणी नक्षत्र प्रारंभ होगा 6 सितंबर सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर। रोहिणी नक्षत्र समाप्त होगा 7 सितंबर सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट पर। व्रत के पारण का समय होगा 7 सितंबर सुबह छह बजकर नौ मिनट के बाद। मान्यतानुसार गृहस्थ बानवे 6 सितंबर को कृष्ण जन्मोत्सव बनाएंगे, तो वहीं वैष्णव संप्रदाय 7 सितंबर को जन्माष्टमी का उत्सव मनाएंगे। जन्माष्टमी व्रत पूजन विधि। जन्माष्टमी की पूजा मध्यरात्रि में करने का विधान है। इस दिन प्रातःकाल स्नान के बाद व्रत का संकल्प लेकर सारा दिन रात्रि के शाम के समय पूजा स्थल पर बाल गोपाल की प्रतिमा स्थापित करें और मध्य रात्रि के शुभ मुहूर्त में सबसे पहले प्रतिमा को पंचामृत से स्नान कराएं। स्नान कराकर पीले वस्त्र व आभूषण पहनाएं, माखन मिश्री का भोग लगाएं। अब अंत में आंटी कर उन्हें झूला झुलाया। अगले दिन पारंगत में व्रत का पालन कर पूजा संपन्न करें। कृष्ण जन्माष्टमी महत्व। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान कृष्ण विष्णु जी के अवतार माने जाते हैं। जन्माष्टमी का पर्व विशेष महत्व रखता है। मान्यता है कि इस दिन व्रत उपवास करने और विधि विधान से भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप की पूजा करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। पृथ्वी लोक पर धर्म की स्थापना के लिए जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण ने पृथ्वी पर जन्म लिया था। श्री कृष्ण की पूजा से संसार के समस्त सुख का आनंद मिलता है। संतान प्राप्ति के लिए भी जन्माष्टमी का दिन विशेष फलदायी होता है। दर्शक बंधुओं, यदि आज की हमारी छोटी सी वीडियो यदि आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। आशा है कि आज की इस जानकारी से आपको बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।